इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Flutiflo Nasal Spray corticosteroids नामक दवाओं के एक समूह के अंतर्गत आता है। जब इसे आपकी नाक में छिड़का जाता है तो यह सूजन और जलन को कम करेगा और अवरुद्ध या भरी हुई नाक, छींकने और खुजली या पानी की आंखों जैसे लक्षणों से राहत देगा। कुछ अन्य दवाओं की तुलना में उच्च रक्तचाप या आपके सोडियम या पोटेशियम के स्तर में परिवर्तन होने की संभावना कम होती है। यह दवा आपकी नाक में पराग, धूल के कण और मोल्ड जैसे पदार्थों के प्रभाव को अवरुद्ध करने का काम करती है जो एलर्जी को ट्रिगर कर सकते हैं। इससे आपको एलर्जी की प्रतिक्रिया होने की चिंता किए बिना अपनी दैनिक गतिविधियों को करने में आसानी होगी। यह तुरंत काम नहीं कर सकता है, इसलिए अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए इसे नियमित रूप से उपयोग करें। यदि आपको एक सप्ताह के बाद भी कोई सुधार नहीं दिखाई देता है तो अपने डॉक्टर से बात करें। अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार इस दवा का प्रयोग खुराक और अवधि में करें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। बोतल के सिरे को एक नथुने में डालें और दूसरे नथुने को बंद कर दें। स्प्रे को अपनी नाक के दोनों किनारों को विभाजित करने वाले कार्टिलेज से दूर अपने नथुने के किनारों की ओर निर्देशित करें। जैसे ही आप स्प्रे करें, धीरे से सांस लें और सिर को सीधा रखें। दूसरे नथुने के लिए भी यही प्रक्रिया दोहराएं। Flutiflo Nasal Spray स्टेरॉयड दवा है। यह कुछ रासायनिक संदेशवाहकों के उत्पादन को अवरुद्ध करके काम करता है जो त्वचा की स्थिति जैसे एटोपिक एक्जिमा, एलर्जी संपर्क जिल्द की सूजन और सोराइसिस के कारण त्वचा को लाल, सूज और खुजलीदार बनाते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।